यमुना का जल स्तर गिरने से जहाँ शहर भर में पानी की किल्लत पैदा हो रही है तो वहीं गंगा जल की आपूर्ति भी कम होने से लोग परेशान हैं। अधिकारियों के अनुसार लगातार पालड़ा झाल में गंगा जल की कमी होने से आपूर्ति बाधित होगी, लेकिन उसके बाद भी अधिकारी गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं, जिसके चलते आज यमुना का पानी दूषित हो रहा है। हालाँकि लोग आस्था के चलते इसका प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन यह पानी प्रयोग करने लायक नहीं रहा है।
कभी ताजमहल के पीछे कलकल बहती कालिंदी आज अपने हाल पर आँसू बहा रही है। बात करें इस यमुना की तो आप देख सकते हैं कि जिस यमुना में कभी नाव चलती थी, ताजमहल के पीछे लोग घूमते थे नावों में, लेकिन आज उसके हालात ये हैं कि नाव केवल खड़ी हैं और पानी नाम की चीज़ नहीं है। अगर बात की जाए गोकुल बैराज से छोड़े जाने पानी की तो वो कम मात्रा में छोड़ा जाता है। जो शहर के नाले हैं, जो नाले हैं सभी यमुना में आ रहे हैं, जो कि 2014 में जब भाजपा सरकार बनी थी केंद्र में तो नमामि गंगे योजना शुरू की गई थी। गंगा से देश की सभी नदियों को साफ करने का बीड़ा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उठाया था। लेकिन अब हालात वो हैं कि कुछ दिन इस पर बड़ा चर्चा हुई, बड़ा जोर से काम चला, लेकिन आज वही यमुना, गंगा और अन्य नदियां अपने हाल पर आंसू आ रही हैं। ये ताजमहल के पीछे जस्ट आप देख सकते हैं किस तरह की गंदगी है और जो कि दायरा है तो यमुना का, वो एक महज सिमट के रह गया है, छोटी सी एक धार में वो चल रही है और जितने भी नाले हैं आगरा के, मथुरा के, वो उसमें आ रहे हैं। अगर पानी की बात की जाए तो जो प्रयोग के लायक नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग आस्था के चलते इसका प्रयोग करते हैं। हाल ही में अभी प्रशासन ने एक जारी आदेश जारी किया है कि अब लोगों को गंगा जल नहीं मिल पाएगा। पालड़ा झाल से जिस तरह पानी की कमी आई है और यमुना में भी पानी कम है, तो इसे लेकर आगरा में आपूर्ति बंद रहेगी। इससे शहर की आधी आबादी को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। लेकिन बात करें देश में, में चलने वाली योजनाओं की, तो योजना नमामि गंगे है, उसके तहत ना तो सफाई हुई है, पूरी गंदगी के ढेर हैं, चंद कर्मचारी इन्हें साफ करते हैं। लेकिन आज यही नदियां, यही यमुनाएं अपने हाल पर आंसू बहा रही हैं। हम देखना ये होगा क्या नमामि गंगे पर दोबारा कार्य शुरू होगा या नहीं। अपने साथी कैमरामैन मुकेश राजपूत के साथ Ashish Parashar, DG MAHARAJA NEWS AGRA।